Lahore smart city में नया ब्लॉक लॉन्च कर दिया गया, लेकिन जिन लोगों के प्लॉट्स को बैलेट किया गया तो उनको पोजीशन मिल भी पाएगा कि नहीं, ये हम आज की वीडियो में बात करने जा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारे तमाम क्लाइंट्स, व्यूअर्स और मेंबर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपकी होस्ट समा जावेद और आप देख रहे हैं TrustMark Digital. एक तरफ देखा जाए तो एक बहुत अच्छी बात है कि सोसाइटी ने एक नया ब्लॉक लॉन्च कर दिया गया है, जहां पर आपको साढ़े तीन मरला के रेजिडेंशियल प्लॉट आपके लिए लॉन्च कर दिए गए हैं, जो कि तमाम इन्वेस्टर्स के लिए एक बड़ी खुशआइंद बात है कि उनको एक मौका दिया जा रहा है कि वो Lahore smart city का हिस्सा बन सकें। तो ये एक बड़ी खुशी की खबर है उन तमाम इन्वेस्टर्स के लिए कि उनको मौका दिया जा रहा है कि वो भी Lahore smart city में इन्वेस्ट करके अच्छा मुनाफा हासिल कर सकें। मगर दूसरी तरफ हमें ये भी चीज़ देखनी चाहिए कि जिन लोगों के प्लॉट्स अभी बैलेट किए गए हैं तो क्या उनको उनके प्लॉट्स पर पोजेशन मिलेगा भी कि नहीं। Lahore smart city में जब balloting का इवेंट रखा गया तो उसमें हज़ारों की तादाद में लोगों के प्लॉट्स को बैलेट किया गया और बाकायदा तौर पर जिन लोगों की पेमेंट्स क्लियर थी तो उनके प्लॉट्स को सोसाइटी की तरफ से बैलेट किया गया, उनके प्लॉट नंबर लगाए गए। अगर बात की जाए पोजेशन की तो किसी भी हाउसिंग सोसाइटी के आगाज़ में जब वहाँ पर बुकिंग का आगाज़ होता है, तो जब प्रोजेक्ट का आगाज़ होता है तो किसी भी हाउसिंग सोसाइटी के आगाज़ में वहाँ पर लोगों को जो है फ़ौरन से वहाँ पर प्लॉट्स पर कब्जा नहीं दिया जाता। तो जब आप पेमेंट्स क्लियर करते हैं, उस पेमेंट प्लान को फॉलो करते हैं और उस पूरे क्राइटेरिया को फॉलो करते हैं जिसमें आपका जो है प्लॉट नंबर लगाया जाता है सोसाइटी की तरफ से, उसके बाद प्लॉट पर कब्जा दिया जाता है। लेकिन अगर हम दूसरी हाउसिंग सोसाइटीज़ की बात करें तो सालों साल जो है वहाँ पर लोगों को प्लॉट नंबर नहीं दिए जाते। लेकिन Lahore smart city चूँकि ये प्रोजेक्ट हबीब रफ़ी ग्रुप का एक शानदार हाउसिंग प्रोजेक्ट है, तो यहाँ पर हमेशा से ही इन्होंने जब भी अपनी कमिटमेंट को जो जो सी भी कमिटमेंट इन्होंने अब तक की है उसको पूरा किया है और बर वक्त किया है। तो अब अगर देखा जाए तो लोगों को उनको प्लॉट नंबर दिए गए और अब सेकंड balloting भी दूर नहीं, और सेकंड balloting कभी जो है बाकायदा तौर पर उसका शानदार balloting रखा जाएगा Lahore smart city की साइट पर, जहां पर वो लोग जिनके प्लॉट जो है बैलेट होने हैं, जो सेकंड balloting में आने का ख्वाहिशमंद है वो अब सेकंड balloting में आएंगे। तो इस बात को मद्देनजर रखते हुए इस चीज़ का अच्छे से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि अगर सोसाइटी प्लॉट्स को बैलेट कर सकती है बाकायदा तौर पर, तो वहाँ पर वो प्लॉट्स पर जो है लोगों को कब्जा भी दे सकती है। Lahore smart city ने जब मार्केट में कदम रखा तो तब उस सोसाइटी में ऑन ग्राउंड कुछ भी नहीं था, मगर अब प्लॉट्स ऑन ग्राउंड आने को हैं और इस चीज़ को देख के अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि अब जो नया ब्लॉक लॉन्च हुआ है हार्मनी पार्क लाहौर के नाम से, जहां पर साढ़े तीन मरला के रेजिडेंशियल प्लॉट लॉन्च किए गए हैं, तो उसको देख के अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि इस ब्लॉक को भी ठीक वैसे ही टाइम पर या फिर वक्त से पहले डिलीवर करेंगे जिस तरह से उन ब्लॉक्स को डिलीवर किया है। तो अब अगर बाकी ब्लॉक्स के साथ अगर कंपेयर किया जाए तो ओवरसीज ब्लॉक और एग्जीक्यूटिव ब्लॉक में अब तक तमाम प्लॉट्स पर एक अच्छा प्रॉफिट पर जो है ये तमाम प्लॉट्स ट्रेड हो रहे हैं। तो अगर इस ब्लॉक के साथ कंपेयर किया जाए तो साढ़े तीन मरला के रेजिडेंशियल प्लॉट रेजिडेंशियल प्लॉट पर भी ठीक वैसे ही प्रॉफिट आने के चांसेस है जैसे ओवरसीज ब्लॉक में और एग्जीक्यूटिव ब्लॉक में आए। तो इस वक्त आपको Lahore smart city में एक बहुत बड़ी गोल्डन अपॉर्चुनिटी दी जा रही है कि वहां पर आप साढ़े तीन मरला के रेजिडेंशियल प्लॉट हासिल कर सकते हैं, वो भी साढ़े तीन साल के आसान पेमेंट प्लान के साथ आप अपने साढ़े तीन मरला के रेजिडेंशियल प्लॉट को बुक करवा सकते हैं। अगर आप अपने प्लॉट को बुक करवाना चाहते हैं तो उसके लिए अभी हमसे राब्ता कीजिए।